Welcome to study endeavour channel. Friends, आज है 14 जून 2020। स्वागत है आप सभी का आज की current affairs series में। जो हमारी current affairs series है वो स्पेशली यूपीएससी और CSE prelims के लिए फोकस्ड है। सो आप सभी से उम्मीद है कि आप लोगों की प्रीलिम्स की तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। जो पहला क्वेश्चन है वो है consider the following statement with respect to family planning 2020 movement. So जो पहला स्टेटमेंट इसमें जो ये मूवमेंट है ये आउटकम है 2020 ब्राज़ील समिट का। और जो दूसरा स्टेटमेंट है ये इंडिया इस, इसका एक फंडामेंटल पार्ट है ग्लोबल फैमिली प्लानिंग 2020 मूवमेंट का। जो तीसरा स्टेटमेंट है कि जो ये मूवमेंट होस्ट किया गया था यूनाइटेड स्टेट यूनाइटेड नेशन द्वारा किया गया था और इसका जो ये प्रिंसिपल बेस्ड है ये है कि कोई भी वुमेन कहीं पे भी रहे तो उसको कॉन्ट्रासेप्टिव लेने की अनुमति होनी चाहिए जिससे लाइफ उसकी लाइफ सेव हो सके। ठीक है, तो सो बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट्स हैं फैमिली प्लानिंग 2020 मूवमेंट के आधार पर। जो ऑप्शंस हैं one only, one and second only, second and third only, all of the above. So friends बताइए इसका आंसर क्या होगा। जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो है option C, second and third only. अब सेकंड एंड थर्ड ओनली क्यों होगा? क्योंकि जो ये पहला स्टेटमेंट है the movement is an outcome of the twenty two thousand twelve Brazil summit on family planning, तो ये स्टेटमेंट हमारी गलत है। ठीक है, ये हमारी गलत क्यों है? क्योंकि जो लंदन समिट हुआ था 2012 में, जो फैमिली प्लानिंग है ये उसका आउटकम है। ठीक है, तो जो फैमिली प्लानिंग 2020 है ये जिस प्रिंसिपल बेस करता है वो है कि कोई भी औरत कहीं भी रहे तो वो कॉन्ट्रासेप्टिव ले सकती है। ठीक है, और जो और उसका जो दूसरा स्टेटमेंट था कि इंडिया एक फंडामेंटल पार्ट है ग्लोबल फैमिली प्लानिंग 2020 मूवमेंट का, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। और जो तीसरा स्टेटमेंट था कि ये ले सकती है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है, और पहला स्टेटमेंट गलत होगी क्योंकि पहला स्टेटमेंट लंदन का था। ठीक है, तो जो नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम है ये इंट्रोड्यूस करता है injectable contraceptive in public health system under the Antara programme. जो अंतरा प्रोग्राम है उसके अंतर्गत कोई भी औरत कॉन्ट्रासेप्टिव ले सकती है। आगे चलते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है with respect to tiger estimation in India consider the following statement. The all India tiger estimation is a survey conducted once in every five years. और जो दूसरा है जो एस्टिमेटेड है, जो एस्टिमेशन है ये wild life institute of India जो है वो टाइ, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के साथ मिलके एस्टिमेशन बनाता है टाइगर्स के ऊपर। जो थर्ड स्टेटमेंट है India has achieved its target doubling its tigers. जो आ, इन्होंने बोला था कि हम आने वाले साल दस सालों में हम जो टाइगर्स की पॉपुलेशन है वो दुगनी कर देंगे, तो इन्होंने अचीव कर दिया है। तो बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Second only, first and third only, both third and second और नाइदर वन नॉर टू। तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही है हमारा।
जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C, both second and third, क्योंकि जो टाइगर, जो all India tiger estimation survey है वो एवरी फोर ईयर में कंडक्टेड होता है। तो यहीं पे हमारा आंसर मिल जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, तो दूसरा हो नहीं सकता है, चौथा हो नहीं सकता है, और तो बचा सेकंड एंड थर्ड, और सेकंड भी सही है और थर्ड भी सही है। तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन सी होगा। तो देखिए जो all India tiger estimation 2018 था तो उसमें उन्होंने पाया था कि जो आ, इंडिया का इंडिया में जो अभी आ, जो लास्ट टाइगर सर्वे हुआ था वो 2006 के बाद अभी 2018 में भी हुआ है। इससे पहले 2006 से स्टार्टिंग हुआ है। जो टाइगर की हमने एस्टिमेशन स्टार्ट हुई तो 2006 से हुई थी। और अभी जो हाल ही में देखा गया है कि जो हमारा एस्टिमेशन था 2967 टारगेट जो लास्ट सेंसस में देखने को मिले थे, तो ये डबलिंग हो ही गई है। तो हमारे सारे second and third statement correct थे। आगे चलते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो with respect to Ophiocordyceps sinensis also known as Himalaya Viagra sometimes seen in the news essentially consider the following statement. जो हिमालय वियाग्रा है, तुमने हिमालय वियाग्रा तो सुना ही होगा, तो इसकी आ, इसके लिए अभी जो हाल में करंट में चल ही रहा है न्यूज़ में, तो बताइए इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट होंगे। ठीक है, it is a fungus endemic to Himalaya and Tibetan plateau. ठीक है, जो दूसरा है it has been listed as critically endangered under the IUCN red list of threatened species. तो सो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होंगे। पहला ऑप्शन ए है वन ओनली, बी है टू ओनली, सी है both one and two, D है neither one nor two. So friends बताइए जो हिमालय वियाग्रा है तो इसमें आ, इसको और किस नाम से जाना जाता है और इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। सो फ्रेंड्स देखा जाए तो जो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option one, option A one only correct होगा, क्योंकि जो अभी हाल ही में इन्होंने हिमालय वियाग्रा है उसको IUCN रेड लिस्ट में जोड़ा है और उसको थ्रेटन स्पीसीज थ्रेटन स्पीसीज न मान के वल्नरेबल कैटेगरी में डाला है। वल्नरेबल वन वल्नरेबल कैटेगरी में उन्होंने अभी हाल में डाला है। ठीक है, तो जो हिमालय वियाग्रा है उसको और उत्तराखंड में कीड़ा जड़ी नाम से भी जाना जाता है और इसका जो रेट है ट्वेंटी लाख पर केजी, इसका जो आ, रेट है वो मार्केट में ट्वेंटी लाख पर केजी से बिकता है और ये रेड लिस्ट में अभी हाल ही में इसको रखा गया है जो वल्नरेबल कैटेगरी में रखा हुआ है। और ये फंगस है, एक प्रकार से देखा जाए तो ये फंगस टाइप का ही होता है। देखा अभी आपको मैं फ़ोटो बताता हूँ, जैसे उत्तराखंड और हिमालयन तिब्बत प्लेटो में भी कैटरपिलर लाइक अपीयरेंस होता है इसका, जो ये फिगर में हम देख सकते हैं, तो ये होती है आपकी कीड़ा जड़ी। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to Tetrastemma freyi sometime sometime seen in news recently. So इसमें जो हमने अभी टेट्रास्टेमा फ्राई जो हमने अभी न्यूज़ में देखा था, तो ये किस, इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। जो पहला है it is a new species of marine invertebrate found along the region of northern Tripura. जो दूसरा है it feeds on dead and decaying materials and help to recycle nutrients in coastal and deep water sediments. So बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। ऑप्शंस हैं one only, two only, both one and two, neither one nor two. So friends बताइए जो हमने अभी टेट्रास्टेमा फ्राई के न्यूज़ में रिसेंटली इसके बारे में काफ़ी कुछ देखने को मिला है, सो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। जो दूसरी स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, जो पहली स्टेटमेंट है वो गलत है। जो पहली स्टेटमेंट गलत क्यों है, क्योंकि जो हमने अभी रिसेंटली जो रिसर्चर्स ने आइडेंटिफाई करा एक न्यू स्पीसीज जो मैराइन इन्वर्टिब्रेट है, तो ये कहाँ देखने को मिली है, कोस्ट ऑफ तमिलनाडु में देखने को मिली है, और इन्होंने यहाँ पे लिखा है नॉर्थन त्रिपुरा, तो ये क्या होगी, गलत स्टेटमेंट होगी। दूसरी स्टेटमेंट थी it feeds on dead and decaying materials and helps to recycle nutrient in coastal and deep water sediments, जो इसका दूसरा है वो करेक्ट स्टेटमेंट, ठीक है। आगे चलते हैं, consider the following statement with respect to the Apollo mission. जो अपोलो मिशन के बारे में इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट्स हैं, ठीक है। जो पहला है it is the NASA first unmanned mission to the moon, और जो दूसरा है it aims to carry out a scientific exploration of the moon. तो बताइए इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं, one only, two only, both या इनमें से कोई नहीं। सो फ्रेंड जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है ऑप्शन बी, जो दूसरी स्टेटमेंट है वो करेक्ट स्टेटमेंट है, और जो पहली है वो क्या है, गलत है, क्योंकि जो पहली, जो पहला स्टेटमेंट था जो Apollo 11, so it marks the 51 anniversary of the Apollo 11 lunar, lunar landing, ठीक है। The Apollo programme was design to land human on the moon and bring them safely, safely back to earth by the US. जो यूएस का पहला वो था अपोलो नाम से, तो उसमें मून आदमियों को चंद्रमा पे ले जाने की बात करी गई थी और उनको सेफली वापस भी लाया गया था अर्थ पे यूएस के द्वारा, ठीक है। जो अपोलो 8 है ये इंपॉर्टेंट है, जो अपोलो 8 है वो क्या, first Apollo mission to go around the moon, तो वो कौन सा था, अपोलो 8। और जो अपोलो 11 है वो क्या था, first man's first landing on the moon था, वो क्या था, अपोलो 11 था। सो आगे चलते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नेट ग्रिड है, नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड, सो इसके रिस्पेक्ट में कौन से स्टेटमेंट करेक्ट्स हैं, ठीक है। It is an advanced web based monitoring system to efficiently manage the electricity data across India.
सेकंड स्टेटमेंट है it works based on GPRS technology for accurate bill reading, catalysing a pan India movement towards energy efficiency. तो इनमें से बताइए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, पहली, दूसरी, दोनों या दोनों में से कोई नहीं। सो फ्रेंड जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, इनमें से कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, क्योंकि जो नेट ग्रिड है वो एमओयू ने अभी हाल ही में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो इसके लिए बनाई गई है, ठीक है। जो अभी एफआईआर होते हैं और जो हमारे व्हीकल चोरी होते हैं उसके लिए नेट ग्रिड बनाया गया था, ना कि जो स्टेटमेंट वन है इस चीज़ के लिए। इलेक्ट्रिसिटी डाटा अक्रॉस इंडिया के लिए कोई इसमें कोई लेना देना था ही नहीं। तो ये पहला स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया। जो दूसरा स्टेटमेंट है, इनका जो एक्सेस होता है डाटाबेस के लिए वो है लगभग लगभग चौदह हज़ार पुलिस स्टेशनों में इनका जो नेट ग्रिड है वो पहुंचाया जाएगा, एक्सेस होगी इनकी, ठीक है। और जो तीसरा स्टेटमेंट है, net grid is set up to track any terror suspect and prevent terrorist attack in real time data. So आगे चलते हैं, जो लास्ट क्वेश्चन हमारा वो है PNGRB, petroleum and natural gas regulatory board, इसके रिस्पेक्ट में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट्स हैं। जो पहली स्टेटमेंट है, it lay down the technical standard for the construction and operation of pipeline and infrastructure and infrastructure project related to downstream petroleum and natural gas sector. जो दूसरा स्टेटमेंट है, it ensure the display of information about the maximum retail price fixed by entity for consumers at retail outlets. So बताइए इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट्स हैं, पहला, दूसरा, दोनों या इनमें से कोई नहीं। सो फ्रेंड्स जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है ऑप्शन सी, दोनों स्टेटमेंट हमारे करेक्ट्स हैं, ठीक है। तो जो हमने अभी गवर्नमेंट ने प्रपोज करा था unified gas price system, so इसमें जो प्रपोजल था कि जो बूस्ट करना था शेयर का जो natural gas in in India's है energy basket from six percent currently to twenty five twenty five percentage by twenty thirty के लिए, कि जो हमारा एफर्ट है वो होना चाहिए कि हमारा इतना आगे जो पेट्रोलियम का है नेचुरल गैस रेगुलेटरी बोर्ड है तो इसको इतना आगे तक पहुंचाएगा नेचुरल गैस जो इंडिया मार्केट है वो इतना इसमें प्रोडक्शन होना चाहिए। सो फ्रेंड्स यहीं पे हमारी ख़त्म होती है MCQs. So thank you.